आज हम आए हैं अपने गांव में मड़ुआ का खेत देखने। ये पका हुआ मड़ुआ है, ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। और कुछ हरे मड़ुआ हैं जो अभी तक तैयार नहीं हुआ है। मड़ुआ को कई नामों से जाना जाता है, इसे रागी भी कहा जाता है दक्षिण भारत में और यहाँ पे छोटा नागपुर में मड़ुआ कहा जाता है और इसे उरांव लोग कोदय भी कहते हैं। यह अनाज कई पौष्टिक तत्वों से भरपूर है। मड़ुआ में जैसे calcium, iron, methionine, fibre, phosphorus, कैटोरिन और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भरपूर पाई जाती है। इसका सेवन रोटी, सूप, हलवा, उपमा, dosa, cake, chocolate, chips, biscuit और आयुर्वेदिक दवा के रूप में भी होता है। यह पेट की गंदगी साफ करता है। इसके सेवन से शुगर का लेवल कम होता है। यह गर्म अनाज है, इसलिए यह पथरी की समस्या में बहुत ही लाभकारी है। इसलिए इसे ठंडे के मौसम में ही ज़्यादा सेवन करना चाहिए। आदिवासी लोग शादी विवाह, पर्व त्योहार के अवसर पर इसके अनेक पकवान बनाते हैं एवं इसका बियर भी बनाते हैं, जिसे हड़िया कहा जाता है। यह पेट को ठंड रखता है एवं जॉन्डिस में भी काफ़ी लाभदायक सिद्ध होता है। मड़ुआ का सेवन हमें कई बीमारियों से निजात दिलाता है एवं शरीर को तंदुरुस्त रखता है। इसलिए हमें से प्रत्येक जन को कम से कम साल में मड़ुआ का सेवन दो तीन चार बार ज़रूर करना चाहिए।